उसके कहने से क्या होता है? वहत तुरंत गुस्सा हो जाता है. मैं तो बस यूँ ही पूछ रहा था. तुम गलतिक कर रहे हो. ये तुम्हारा काम है. इसे मैंने निउस पेपर में पढ़ा है. मेहनत रंग लाई. सब बेकार है. उसे पैसे का घमंड हो गया है. आपको यहां देख कर खोशी हुई. So friends, आज की इस वीडियो में मैं इन सभी हिंदी संटेंस की इंग्लिश में ट्रांसलेशन करके बताऊंगा. उसे पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट अगर आप चैनल पर निउ है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे एजुकेशनल चैनल ब्राइटनेस ओफ एंग्लिश को और प्रेस कीजिए बेल आइकन फॉर अपकमिंग नॉटिफिकेशन चलिए वीडियो को शुरू करते हैं उसके कहने से क्या होता है? What he says doesn't matter. वहत तुरंद गुसा हो जाता है. He is very short temper. मैं तो बस यूँ ही पूछ रहा था. I was just asking casually. तुम गलती कर रहे हो. You are making a mistake. ये तुम्हारा काम है. This is your job. इसे मैंने निउस्पेपर में पढ़ा है. I have read this in the newspaper. आपको यहां देखकर खुशी हुई. Glad to see you here. मेहनत रंग लाई. Hard work came to end. सब बेकार है. Everything is useless. उसे पैसे का घमंड हो गया है. He has become braggar towards money. So friends, यह थे हमारे 10 Hindi to English sentences. आप इन सभी sentences की प्रैक्टिस कीजिये और देखते रहे ये brightness of English. उसे लिएवचर हुई. This is the ंग एक लाई.